मेरा नाम है रेवर खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आयो एक मैनुपलेशन एडिटिंग वह भी पिक्सार्ट से और इसमें बहुत जबरदस्त जो हैं मैनुपलेशन करने वाले हैं सिंपल कुछी स्टेप्स में तो मैं स्टेप बाइ स्टेप आपको समझाओंगा कि कि तरीके से आपको क्या चीज इंपोर्ट करना है और क्या चीज आपको कहां लगानी है तो सभी चीज मैं बताने वाला हूं तो जल्दी से जाके आप पहले स्टॉक डाउनलोड कर लिजिए है मेरी वेबसाइट है www.archetipsandrix.in आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी फुल एजडी पी एंजी जैन बैग्राउंड है उसमें और गाइस अगर आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लिजिए उस वीडिय हमारा बैग्राउंड है उसे हम इंपोर्ट कर लेते हैं यह हमारा बैग्राउंड और यह काफी हाई एजडी बैग्राउंड है और यह जो है ओरिजिनल बैग्राउंड में आपको दे दूंगा तो आप जल्ली से जाके उसे डाउनलोड कर लीजिएगा second step है मेरा यहां से आप जाएंगे simply crop में crop में जाने के बाद मैं इसे portrait वाला जो Instagram का portrait crop होता है वो करने वाला हूं क्योंकि मैं अगर इसे Instagram में upload करूँगा तो बहुत अच्छी लगेगी तो मैं इतना crop कर लेता हूं इसे done कर देते हैं simply इसके बाद का step है आपको simple जाना है effects में जाने के बाद blur में जाना है blur की opacity हम इते नीच रखेंगे 15 इतना सहीं लग रहा है आप कम जादा भी कर सकते हैं अपना blur को तो ध्यान रखिए यही वाला blur आपको use करना है तो मैं चलिए 12 कर देता हूं यह जो blur देख रहा है बहुत सारे किसम के blur हैं यहां लेकिन आपको blur करना है इसके बाद हम इसे simply done कर देते हैं और इसके बाद की हम पूरी editing करेंगे draw tool में तो draw में हम लोग आ गए हैं और इसके बाद मैं इसे landscape में कर देता हूं क्योंकि अच्छे सही है जो आपको समझ में आएगा तो यहां से simply जाएंगे हम layer में और layer में जाने के बाद हम यहां Mpt layer जो इसे select कर लेंगे और यहां से add photo में जाएंगे simply यहां से हम जो हमारा cut out है वह लगा लेंगे तो cut out हम यहां से ले लेते हैं इतना crop करके तो यहां से done कर देते हैं तो अगर आपको पता नहीं कि फोटो को cut कैसे करते हैं background release कैसे करते हैं तो मैंने एक video इस पर बनाई हुई है तो आप वो जाके देख सकते हैं बहुत ही simple तरीके से मैंने बता है कि कैसे आप background को cut कर सकते हैं यहां से हम इसे adjust कर देंगे थोड़ा सा तो मैं इतना इसे adjust कर देता हूँ तो देखिए गाईस हमारा background blur हो गया है और हमारा cutout भी लग गया है model का इसके बाद मैं इसे यहां बहार click कर दूँगा इसके बाद यहां से फिर से जाएंगे हम एक और mpt layer लेंगे यहां से plus में जाएंगे mpt layer में जाएंगे इसके बाद हमको यहाँ एक और प्लस में जाएंगे और यहां से हम photo को import करेंगे तो हमें इस बार क्या करना है हमको एक png जह यह वाली हम png को import कर लेंगे तो यह png का description में लिंक है आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं तो मैं इसे इतना क्रोप करूँगा और सिंप्ली इसे डन कर दूँगा फिर इसको हाइट कर देते हैं और यहां से इसको फेट कर देते हैं पूरे बैक्राउंड में तो गाइस यह जो है हमारा पूरा background में fit हो गया आप कैसी भी fit कर सकते हैं क्योंकि हमारा cutout तो उपर आने वाला है इसके बाद हम क्या करना है हमको यह MPT layer को ठाके नीचे कर देना है तो देखिए आपका cutout सामने आ गया और जो है आपके fonts जो है पीछे चले गए इसके बाद हम यहां कहीं भी tap कर देते हैं इसके बाद हमको एक और layer लेना है यहां से MPT layer यहां से plus के icon में add photo में जाएंगे और simply हमको एक glowing png लगेगा तो हमारे पास glowing png है यह वाला तो हम simply इसको ले लेते हैं तो नहीं और इसकी opacity कर देते हैं इसकी opacity नहीं इसको blend कर देते हैं हम सबसे पहले इसको screen कर देते हैं और इसे height कर देते हैं और इसे थोड़ा-ध्या बड़ा कर देते हैं तो यहां आपको जितना आपको pmg बड़ा करना है आप रसाएं तो मैसे corner पे लगाऊंगा इधर साइड और इसको और थोड़ा बड़ा कर देते हैं इतना ठीक है तो यह देखिए यहां यह फिट हो गया है इसके बाद हमको क्या करना है सिंप्ली लेयर में जाना है और इसको भी हमको कट आउट के नीचे ला देना है ताकि हमारा कट आउट क्यों पर जादा लाइट बनाए क्योंकि हमारा फेस उससे अच्छा नहीं देखेगा इसके बाद हमें से कहीं भी टैप कर देना है और इसके बाद हमको अब यह फोटो में थोड़ी सी आइस जो है उस पर वर्क करना है तो हमें से सिंप्ली ड़न कर देते हैं और यहां से जाएंगे हम सिंपल एड़ फोटो में और एड़ी जाने के बाद मैं इसमें आइज बनाने वाला हूं तौआइस मेरे पास कुछ इस टॉप में रखी हुई है तो ये हैं एक ही है इसको दोबार ट्याप कर प्रेंगे एड़ कर देंगे इसके बाद इसे फिट करेंगे थोड़ा थोड़ा च्छोड़ करके और जूम कर लेते हैं पहले तो इसे फिट करेंगे हम अपनी आइज में तो देखिए आराउंड से करिएगा तो यह हो गई हमारी एक फिट और यह दूसरी को भी फिट कर लेते हम और यह भी हो गई हमारी दूसरी भी फिट तो सिंप्ली मैं अपना पैन निकाल लेता हू हुआ है कि और इसके बाद मैंसे अच्छे से एजस्ट कर देता हूं दोनों को ठीक क्राइब इतनी हो गई है अब इसमें से एक को हम यह सी जां इंगरहेंगे और इज prankर नीचे से थोड़ा सा ऊपर ऊपर से थोड़ा साथ साइट साइड से थोड़ा-थोड़ा और यह हमारी एक आइस कंप्लीट हो गई इसे डन कर देते हैं अब सेके आइज में जाते हैं इसे एडिट करते हैं यह आटोमेटिकली जूम हो जाती है एडिट के टाइम तो दिक्कतवाली बात नहीं है इसके बाद हमेंसे और जो है इतना फिट कर देते हैं तो देखिए गाइज यहां आइस जो है हमारी सक्सेस्फुली लग गई है इसके बाद मैं इसकी थोड़ सी ओपैसिटी कम करूंगा जूम करके देखा देता हूं आपको तो यह इतनी रहेगी हमारी इसकी ओपैसिटी 65 औ इसका जो थोड़ा सा एफच है वह देना है तो फेस के लिए हम थोड़ा सा इसको अपना सकिंटोन बढ़ाएंगे तो इसकी आप कितना फर्छ जो हैं में सकीन टोन में होता है इसके बाद हम यहां से सिम्पली जाएंगे स्मूथ plugin और स्मूथ हम कर देंगे इसका 85 80 और वह ब्रश का यूज़ करेंगे और पूरा पहले तो इसको क्लियर कर देते हैं इसके बाद जूम करेंगे और ब्रश को यूज़ करेंगे हम स्मूथ इतना और जहां जहां सिर्फ हम को स्मूथ करना है सिर्फ वहीं वहीं स्मूथ करेंगे तो यहां भी कर देते हैं थोड़ा सा और में ओरहें और यहां भी कर देते हैं तो यह हो गया स्मूथ आप लास्ट प्रेहें हमारा जो है एक जんな ऐसे हमारी फोटो पूरी द्लेंद फाइनल रिजर्ट हमको मिलेगा तो ब्लेंड में मैं यूज़ करने वालों सब्लेंट में तो एफेक्ट मैं यूज़ करने वाला हूँ एफेक्स का कुछ एक बहुत अमेजिंग लगता है मुझे एफेक्स का उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है लेकिन मैं देखूंगा तो पहचान लूँगा मिल 2 तो यह मैं यूज़ करने वाला हूँ इस पर तो देखिए कितनी अमेजिंग पीछे का बैक्राउंड भी और यह भी फोटो जो है हमारी यहां से आप फेड कम जादा करके भी देख सकते हैं और भी वहां से फैक्ट हैं आप यूज़ करके देख सकते हैं अपनी फोटो मे सही लग रहा है अगर इसकी उपैसिटी इतनी रखें फेड हम 50 और यह बहुत सारे फैक्ट हैं और मैं जो फिल्टर वाले फैक्ट हैं वह भी दिखा देता हूं एक दो तो यहां से देखिए यह पी एल आरडी पी एल आरडी का बलर और माइस कम करके देखते हैं कैसा लग तो यह भी थोड़ा सा डार्क हो रहा हमारा फेस तो मज़ा नहीं आ रहा है यह वाला देखते हैं इसमें भी डार्क हो रहा है यह वाला देखते हैं इसमें भी डार्क है तो यह सहीं लग रही है यह वाला कलर और यह वाला यह सहीं लग रहा है मुझे एस पीसी टू तो इस 7 रखूंगा इसे डन कर दूंगा तो गाइस देख सकते हैं आप लोग यह जो पूरी मैनुपलेशन हो गई है अगर आप तो को कट आउट नहीं करते आ रहे तो आप मेरी वीडियो जरूर देखिएगा काट आउट वाली और जो भी आपको स्टॉक डाउनलोड करना आपको यह पीछे वाला फॉंट डाउनलोड करना है बैक्राउंड डाउनलोड करना है और यह गलोप PNG और आइस PNG जितनी भी है सब यह आपको मेरी डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां मिल तो वाइस मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए भाई टेक क्यार खुदा हाफिज और मैं इसे सेफ कर देता हूं नहीं तो कई लोग बोलते हैं जो नए होते ना बिगनर्स वो बोलते हैं कि फोटो सेफ कैसे करें तो हैवी कॉलिटी में अगर आपको फोटो सेफ कर लीजिए आप सिंपल ड्रॉ में जाके ट्री डॉट में क्लिक करके सेफ कर लीजिए तो मैं इसकी एक बार आप लोगों को दिखा देता हूं डीटेल तो देखिए यह जो है 1568 by 1960 पर सेफ हुई है और 1.13 MB की फाइल रहे यह बन गई और काफी अमेजिंग लग रही है तो गाइस मिलते हैं अंगली वीडियो में तब तक के लिए बाई टेक क्यार खुदा हाफेज